हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में मैं Money Plant की केयर टिप्स के बारे में बात करूंगी। इसमें मैं बताऊंगी कि मैंने अपने Money Plant को किस तरह से लगाया और कैसे इसमें मिट्टी तैयार की और कौन सा मैंने इसमें फर्टिलाइज़र डाला। जो मेरा Money Plant का पौधा है इतनी अच्छी तरह से ग्रो हो रहा है, इसमें नई नई ब्रांचेज निकल रही है नीचे से और इसकी पत्तियां भी काफ़ी चमकीली और बड़ी बड़ी हो रही हैं। देखिए, इसमें नीचे से काफ़ी ज़्यादा ब्रांचेज निकल रही है। Money Plant का पौधा लगाना बहुत ही आसान है। इसको कटिंग से लगाया जाता है और इसके लिए कोई स्पेशल मिट्टी नहीं बनानी पड़ती। Money Plant का पौधा जो है पानी में भी चल पड़ता है और मिट्टी में भी चलता है। इंडोर और आउटडोर दोनों प्लांट है, अंदर भी आसानी से चल पड़ता है और बाहर भी। इसको सिर्फ शेडी एरिया पसंद है, ना तो इसको ज़्यादा धूप पसंद है ना ही ज़्यादा अंधेरा। इसको शेडी एरिया में रखें जहाँ की लाइट इसको मिलती रहे। मैंने जो ये अपने Money Plant के पौधे के लिए जो मिट्टी तैयार की है वो तो वही है जैसे मैं पहले और गमलों के लिए बनाती हूँ, ऐसी बनाई हुई है। मेरी जो Money Plant के गमले की जो मैंने मिट्टी बनाई हुई है इसमें वही है फिफ्टी परसेंट गार्डन सॉइल और गाय के गोबर की पुरानी खाद, उसी से उसी का मिश्रण तैयार करके मैंने इस Money Plant के पौधे को इसमें लगाया और बहुत आसानी से चला हुआ है। मेरे Money Plant के पौधे में नई नई पत्तियाँ आ रही हैं। देखो, हर जगह से इसमें नए नए रूट्स निकल रही हैं। Money Plant के पौधे की हमें कटिंग करते रहना चाहिए। आजकल तो नहीं, जैसे सर्दियों में इसकी पत्तियां पीली पड़ने लग जाती हैं तो हमें इसकी कटिंग कर देनी चाहिए। और आप जितनी इसकी कटिंग करते रहेंगे आपका प्लांट जो है उतना ही घना और बुशी बनता रहेगा। Money Plant का जो पौधा होता है जितना ज़्यादा घना हो उतना ही दिखने में अच्छा लगता है। लेकिन एक बात ध्यान रखना चाहिए कि इसकी जो टहनियाँ होती हैं वो नीचे की तरफ ना रखें, इनको ऊपर की तरफ ही, चाहे आप रस्सी के सहारे ऊपर की तरफ ही रखें। Money Plant के पौधे की अगर आपने कटिंग लगानी हो तो कटिंग तो इसकी पत्ते से भी चल पड़ती है, लेकिन पत्ते के साथ एक नोड एरिया भी इसमें होना चाहिए। अगर आप Money Plant की कटिंग लगाना चाहते हैं तो Money Plant की कटिंग के लिए आपको जैसे यहाँ पे यहाँ से पत्ती निकली हुई है, ये पत्ती के पीछे जैसे से यहाँ जैसे से इसकी कटिंग निकालनी है। और जब भी आप इसको लगाएंगे तो ये जो यहाँ से नोड एरिया है यहीं से कट इसमें ग्रोथ होनी शुरू हो जाएगी। अगर आप सिंपल पत्ती लगाएंगे तो ये नहीं चलेगा। इसके लिए जब भी इसकी कटिंग चाहिए, कटिंग के लिए जैसे नोड एरिया है यहाँ पे है, इसके बाद यहाँ पे है, ये नोड एरिया होना बहुत ज़रूरी है। यहीं से इसमें नई ग्रोथ शुरू होगी।
तो ये तो होगी बात इसकी कटिंग लगाने की। अब जो इसमें फर्टिलाइज़र, वैसे तो इसमें ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन इसकी अगर आप पत्तियां जैसे चमकीली और हरी भरी रखना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करना चाहिए, तो आपने क्या करना है, जैसे कि चाय की पत्ती जो होती है, चाय की पत्ती जो उबली हुई चाय की पत्ती होती है, उसको हमने एक गिलास में भरना है और पानी के उसमें पानी डाल के एक दिन तक रख देना है। और उसका जो पानी है वो इसमें छिड़काव, पत्तियों के ऊपर भी आप छिड़काव कर सकते हैं और इसमें फर्टिलाइज़र के रूप में इसकी जड़ों में भी देना है आपको। तो इसकी पत्तियां जो है उससे चमकीली होंगी और दिखने में भी सुंदर लगेगा, हरियाली अच्छी लगती है ना सबको। जब भी आपने इसकी जड़ों में फर्टिलाइज़र डालना है तो इसकी हल्की सी गुड़ाई, चाहे आप हाथ से कर लें चाहे आप किसी औजार से कर लें, देखिए ऐसी भुरभुरी सी मिट्टी होनी चाहिए और उसमें फर्टिलाइज़र आसानी से मिल जाता है। इसके लिए मैंने एक और फर्टिलाइज़र बनाया है। जैसे जो गाय के गोबर के उपले होते हैं उनको हमें एक दो दिन के लिए पानी में डालना है और वो जो उनका उपलों से जो पानी निकलता है वो बहुत ही अच्छा होता है इसके लिए फर्टिलाइज़र, तो वो भी देना चाहिए। उससे भी इसकी पत्तियां बहुत ही चमकीली और हरी रहती हैं। आपको मेरा Money Plant का पौधा कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं।